Indian army group C भर्ती 2023 से रिलेटेड है। सिर्फ अगर आपने हाई स्कूल पास कर रखा है तो इसमें आवेदन कर पाएंगे, ठीक है। अगर आपके पास हाई स्कूल की क्वालिफिकेशंस है तो आप ज़रूर भरोगे ये फॉर्म, क्योंकि ये फॉर्म अपने आप में काफ़ी मस्त और काफ़ी अच्छी बम्पर भर्ती है, क्योंकि इसमें कोई भी आवेदन शुल्क आपको नहीं देना होगा। और ख़ास बात यह है कि जो Indian army group C की वैकेंसी है, इसके आवेदन जो है 11 तारीख से यानी कि 11 फरवरी से शुरू होने वाले हैं। कैसे आपको ऑफलाइन इसका फॉर्म जो है फिलअप होगा, कैसे आपको डाउनलोड करना है, पूरा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। और ख़ास बात यह भी फ्रेंड्स, इसमें महिला और पुरुष दोनों आवेदन कर पाएंगे। उम्र यहाँ पे 18 से 25 वर्ष मांगी गई है। अगर आपको छूट भी चाहिए तो छूट भी गवर्नमेंट के रूल अनुसार आपको मिलेगी। देखिए, विभिन्न पदों पे यहाँ पे वैकेंसी निकल के सामने आ चुकी है। Mts यानी कि जो सफाई कर्मचारी होते हैं Mts Indian army में, उसकी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। मैसेंजर और मसालची, कुक, वाशरमैन और बेस्ट मेटर की यहाँ पे विभिन्न पदों के लिए वैकेंसी निकल के आ चुकी है। यहाँ पे 3 मार्च तक इसकी अंतिम तिथि है, यानी कि आपको टोटल आपको 21 दिन का समय मिलेगा इस फॉर्म को भरने के लिए। पूरी ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी दोस्तों, कैसे आपको डाउनलोड करना है, कैसे फॉर्म को फिलअप करना है, क्या क्या यहाँ पे जो है क्वालिफिकेशंस लगने वाली है, आपको फोटो कॉपी किसके साथ क्या स्टाम्प पेपर लगने वाला है, कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना हो, किस सेंड के पते पे आपको भेजना है, ठीक है। पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक शेयर कर सकते हैं। अगर आपने चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पे प्रेस करके रख सकते हैं, क्योंकि इस प्रकार से इस चैनल पे आपको गवर्नमेंट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लगातार मिलेंगी, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले देखेंगे क्या क्या यहाँ पे मांगी गई हैं, फिर रिलाइज कराएंगे कैसे यहाँ पे डॉक्यूमेंट किस वैकेंसी के लिए कितना आपको सैलरी मिलेगा, कौन सी वैकेंसी के लिए कितना आपको आवेदन करना होगा, इसकी फ़ीस यहाँ पे बिल्कुल आपको नहीं आपको अपना आवेदन भेजना होगा, ठीक है।
की इन्फॉर्मेशन को भी हम यहाँ पे नोटिस पते पे लगने वाली।
सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे इंडियन आर्मी यानी कि army headquarter 22 movement control group C की वैकेंसी है। Recuritment 2023 की वैकेंसी आ चुकी है, ठीक है। भारतीय सेना में मुख्यालय एसएस या मूवमेंट कंट्रोल में Mts पद सफाई वाला और मैसेंजर, मेस वेटर, वॉशरमैन और मसालची कुक आज जो है विभिन्न पदों पे यहाँ पे वैकेंसी इसके आवेदन जो है मांगे गए हैं। योग्यता जो भी अगर आपने हाई स्कूल पास कर रखा है और इसके बाद अगर अदर क्वालिफिकेशन है तो ठीक है, अगर नहीं है, अगर आपने सिर्फ हाई स्कूल पास कर रखा फिर भी आवेदन कर पाएंगे। देखिए friends, Indian army group C की वैकेंसी जो है रिलाइज कर दिया गया है नोटिफिकेशंस। इसका जो आवेदन होगा यहाँ पे देख सकते हैं, ऑफलाइन आवेदन होगा, इसको सबमिट करना होगा और इंग्लिश में आपको कैपिटल लेटर्स में इसको जो फॉर्म को फिलअप करना होगा। तो ये आवेदन जो है 11 फरवरी से स्टार्ट हो चुके हैं और अंतिम तिथि यहाँ पे 3 मार्च आपको देखने को मिलेगी, यानी कि टोटल आपके पास कितना दिन है, 21 दिन का समय है। तो इस वैकेंसी से जो भी जुड़ी जानकारी है आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है।
देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे एज की बात करेंगे। एज यहाँ पे देख सकते हैं Indian army group C requirement 2023 के लिए जो भी जारी नोटिफिकेशन में जो मुताबिक जो उम्मीदवार कैंडिडेट हैं, विद्यार्थी हैं, उनके लिए यहाँ पे सीमा जो है 18 वर्ष से अधिकतम आयु 25 वर्ष यहाँ पे जो है निर्धारित की गई है। अगर इसके अलावा आप जो है आपकी एज जो है ओवर हो चुकी है और अगर आप E W S general O B C category से हैं तो आपको यहाँ पे तीन साल अपनी एज को प्लस कर लेना है। यहाँ पे 25 से 28 आपकी एज हो जाएगी, ठीक है। अगर आप एस सी एस टी से हैं तो पाँच साल आप और भी प्लस कर सकते हैं, तो 18 से 30 वर्ष यहाँ पे आपकी एज को काउंट किया जाएगा। देखिए काउंट यहाँ पे कितने जो है तारीख से किया जाएगा, तो आपकी एज को काउंट यहाँ पे 3 मार्च 2023 के आधार पर जो है ज्ञात किया जाएगा, ठीक है। बाकी आप नोटिफिकेशंस को रीड कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा। फॉर्म को कैसे डाउनलोड करना है, कैसे कौन से पते पे भेजना, सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। वीडियो आपको लास्ट तक ज़रूर देखना है, कहीं जाना नहीं है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशंस। देखिए बहुत से ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो मेल फीमेल जो भी होती हैं, महिला और पुरुष, वो सोचते रहते हैं, विद्यार्थी सोचते हैं कि इसमें इतना फीस लगने वाला है तो हम इस फॉर्म को फिलअप नहीं कर पाएंगे। तो सबसे इस फॉर्म में अपने आप में ख़ास बात यह है कि इसमें जो है वैकेंसी तो अपने आप में काफ़ी बम्पर, काफ़ी अच्छी है, प्लस यहाँ पे महिला पुरुष कोई भी कैटेगरी का यहाँ पे कैंडिडेट जो है अप्लाई कर पाएगा बिना शुल्क के। तो ये अपने आप में काफ़ी जो है अच्छी वैकेंसी है, ज़रूर अप्लाई कीजिएगा इस फॉर्म को, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम्स, कोई भी डाउट हो तो आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स जो है हमेशा खाली रहता है। हम उम्मीद करेंगे आपकी हर समस्या का समाधान करने के लिए। देखिए फ्रेंड्स, जो भी डाउट हो क्लियर ज़रूर कर लेना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है वो सिर्फ सिर्फ और सभी पदों के लिए यहाँ पे हाई स्कूल मांगा गया है। देखिए एक ऐसी वैकेंसी इसमें है कुक की, यानी कि जो खाना बनाते हैं आर्मी हेडक्वार्टर में, उसके लिए आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस होना चाहिए खाना बनाने के लिए। बाकी यहाँ पे कोई भी जो है सर्टिफिकेट या एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। कोई भी यहाँ पे आपके पास अदरवाइज को जो सर्टिफिकेट होता है, डिप्लोमा, कोई भी यहाँ पे नहीं मांगा है। सिर्फ हाई स्कूल का आवेदन आप जो है पास कर रखा आवेदन कर सकते हैं बिना कोई शुल्क के, ठीक है। देखिए यहाँ पे बहुत सी वैकेंसी है, इस चीज़ को हम हम जो है रियलाइज कराएंगे आपको। इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, देखो फिजिकल होगा एग्जाम, उसके बाद में आप ट्रेड टेस्ट होगा, रिटन एग्जाम होगा, डाटो जो डॉक्यूमेंट होते हैं आपके उसका वेरिफिकेशन किया जाएगा, मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। इन चार चरणों में आपका जो है जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। आवेदन करना, how to apply जो फॉर्म होता है army headquarter 22 movement control group C की वैकेंसी के लिए, तो इसको आवेदन को डाउनलोड आप कहाँ से करेंगे, फ्रेंड्स, जमा कहाँ करना, इन चीज़ों का आपकी जो है मन में सवाल चल रहे होंगे दोस्तों, तो इन चीज़ों को भी हम यहाँ पे क्लियर कर देंगे, ठीक है। सबसे पहले आपकी इस ऑफिशियल साइट पे जाना है और फॉर्म को अपना डाउनलोड करके रख लेना है। रखने के बाद आपको पूरा पूरा फॉर्म आपको कैपिटल लेटर्स में फिलअप करना है। फोटो साइन सिक्स फोटो यहाँ पे लेटेस्ट मांगे गए हैं, वो आपको देना पड़ेगा, ठीक है। आपको सिग्नेचर्स करना है फॉर्म में, जो भी जानकारियाँ मांगी जाती हैं उस फॉर्म को अप्लाई कर देख सकते हैं।
हम यहाँ पे देना तो सब
देखिए देखिए नोटिफिकेशंस में यहाँ पे बताया गया है, यहाँ पे पोस्टें दी गई हैं, name of post and location, ठीक है। तो ये एमटीएस यानी कि सफाई वाला, एमटीएस मैसेंजर है और मेस वेटर, वार्वर, वॉशरमैन, मसालची, कुक्स, यहाँ पे छः सात पोस्टें आपको देखने को मिलेंगी। इन पोस्टों के लिए सिर्फ सिर्फ और हाई स्कूल अगर आपने पास कर रहा है किसी भी बोर्ड से, तो इसमें जो है आप जो है आवेदन करता है जो है कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए एमटीएस सफाई की जो वैकेंसी है इसमें 28 यानी कि 28 टोटल यहाँ पे पोस्टें हैं। यूआर की 13 पोस्टें हैं, ओबीसी की 8 यहाँ पे पोस्टें हैं, एससी की हैं तो आप 4 पोस्टें हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए 2, ईएसएम यानी कि एक वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिलेगी। लेवल फर्स्ट की यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगी अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ तक एंड सैलरी है ये। एज की मैंने पहले क्लियर कर दिया, एज जो है अठारह से पच्चीस है, बाकी आपको ओबीसी और जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए अलग यहाँ पे तीन साल प्लस कर सकते हैं छूट को, और एस सी एस टी पाँच साल यहाँ पे प्लस कर सकते हैं छूट के लिए, ठीक है। मैट्रिकुलेशंस आप किसी भी किसी भी संस्थान बोर्ड से आपने हाई स्कूल पास कर रखा है, आप आवेदन कर सकते हैं इन वैकेंसियों के लिए। कोई भी यहाँ पे trade one year experience in trade कोई भी यहाँ पे नहीं मांगा गया है। अगर आपके पास है इन चीज़ों का एक्सपीरियंस तो आप उसको भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं वर्वर के लिए यहाँ पे जो वॉशरमैन होते हैं यानी कि धोबी, यहाँ पे उनका जो है कुछ must be able to wash military civilians cloth, जो कपड़े धोने का काम करते हैं उन चीज़ों के भी यहाँ पे हाई स्कूल मांगा गया है, ठीक है। कुछ एक्सपीरियंस होना चाहिए, कुछ ऐसी वैकेंसी हैं जैसे कि वॉशरमैन का यानी कि कपड़े धोने का, तो आपको कपड़ा धोना आना चाहिए, नहीं आता तो आप जो है सीख जाएंगे। यहाँ पे कोई भी डिप्लोमा वगैरह नहीं मांगा गया है। कुक की यहाँ पे फर्स्ट लेवल की आपको सैलरी मिलेगी उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार नौ सौ से, यानी कि खाना बनाने का काफ़ी मेहनत का काम होता है, तो इसीलिए यहाँ पे वैकेंसी के लिए सैलरी जो है उन्नीस हज़ार नौ सौ कर देगी, बाकी सभी के लिए आठ हज़ार छप्पन हज़ार नौ सौ एंड तक है, ठीक है। इसकी एंड है तिरसठ हज़ार दो सौ। पोस्टें आप देख सकते हैं नोटिफिकेशंस के अनुसार आपकी कौन सी कास्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, कौन सी ट्रेड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, कौन सी कास्ट में कितनी वैकेंसी है, उस चीज़ को आपको देख के फॉर्म को फिलअप कर देना है, ठीक है। लोकेशन देख सकते हैं कहाँ कौन सी वैकेंसी किस जगह कितनी वैकेंसी है, कौन सी कैटेगरी के लिए, कौन सी पोस्ट के लिए, तो इन चीज़ों को आपको एक बार जो है चेक कर लेना है अपना फॉर्म फिलअप करने के बाद। देखिए 21 दिन का आपको समय मिलेगा इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए, ठीक है। और इसका जो स्क्रीन ऑफ the application यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत चीज़ें दिखी हैं। देखिए फॉर्म के लिए कौन से डॉक्यूमेंट, क्या-क्या कागज़ आपके पास होने चाहिए। देखिए डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड टू Accompany the application. Self attested photocopies of following documents should accompany the application. यानी कि जो भी आपने फॉर्म डाउनलोड करते से रिलेटेड जो भी आपको फोटोकॉपी इसके साथ अटैच करनी है वो सारी की सारी आपके पास जो है सेल्फ अटेस्टेड यानी कि खुद के साइन से जो है हर फोटोकॉपी आपको खुद साइन करना होगा, फिर आपको इसको सेंड करना होगा। किस पते पे करना होगा ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, फिर भी एक बार आप देख लेना, ठीक है, किस पते पे आपको सेंड करना है। देखिए आपको सबसे पहले यहाँ पे हाई स्कूल की मार्कशीट होनी चाहिए। मार्कशीट जो अंक पत्र होता है उसकी फ़ोटो कॉपी आपको लगानी है। कास्ट सर्टिफिकेट जाति प्रमाण पत्र होता है, और सिक्स लेटेस्ट पासपोर्ट साइज जो फोटो होते हैं, डेट एंड विदाउट ओवर या ओवर, कोई ओवर स्मार्ट फोटो नहीं होना चाहिए, जो स्टाइलिश होते हैं, बिल्कुल सिंपल और लेटेस्ट, बिल्कुल नए सिक्स फोटो आपको यहाँ पे लगने वाले हैं, ठीक है। Two self address envelopes affix twenty five post stamp, आपके एड्रेस से संबंधित ट्वेंटी फाइव टू यहाँ पे सेल्फ अटेस्टेड पोस्टल जो स्टैम्प पेपर्स होते हैं वो आपको यहाँ पे देने पड़ेंगे, ठीक है। No objection certificate from present involve the application is already in government servant. अगर आप किसी भी गवर्नमेंट सर्वेंट से यानी कि सेवक हैं तो उसका कोई सर्टिफिकेट है तो लगा सकते हैं, उसमें कोई भी ऑब्जेक्शंस नहीं है, उसका भी बेनिफिट आपको अलग से मिलने वाला है। देखिए ऑप्शन जी में देख सकते हैं copy of employment exchange registration card if held. अगर आपके पास कोई एम्प्लॉयमेंट है परिवार में, फैमिली में, तो उसका आप आईडी कार्ड यहाँ पे लगा सकते हैं, उसका भी बेनिफिट अलग से आपको मिलने वाला है। बात करेंगे एच कॉलम की, यहाँ पे copy of Aadhaar, Aadhaar card की कॉपी भी आपको अटैच करना पड़ेगा। नोट कर लीजिएगा, इन चीज़ों को आपको यहाँ पे नहीं भेजना है। Candidate must carry the original of all the above document will be appearing of examinations for verifications. Please do not forward original certificate with the application. यानी कि आपने हाई स्कूल पास नहीं कर रहा, आप, आप हाई स्कूल का एग्ज़ाम देने वाले हैं या नहीं दिया तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। प्लस आपके पास कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट हो जो ओरिजिनल, वो आपको बिल्कुल नहीं भेजना। Do not forward original certificate with the application के साथ, ठीक है। कोई भी आपको डॉक्यूमेंट जो है ओरिजिनल नहीं भेजना, सिर्फ फोटोकॉपी आपको सेल्फ अटेस्ट करके यहाँ पे भेजनी है। देखिए फाइव नंबर की बात करेंगे स्कीम ऑफ एग्जामिनेशंस। आपको फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको भेज देना है इसके हेड ऑफिस जो भी एड्रेस है इसका। उसके बाद आपका फॉर्म जो है एक्सेप्ट किया जाएगा फॉर्म को, फिर आपके पास कॉल लेटर एक भेजा जाएगा, उसके माध्यम से आपका एग्जाम होगा। एग्जाम में क्या-क्या चीज़ें पूछी जाएंगी, सबसे पहले आप देख सकते हैं ये questions of the level of class tenth, इनकी हाई स्कूल लेवल का यहाँ पे एग्जाम्स होगा। Questions include will be of जो यहाँ पे जो आपके क्वेश्चंस रहेंगे वो किस कैटेगरी से रहेंगे। देखिए जनरल इंटेलिजेंस जो होता है उसके आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, reasoning, general awareness, mathematics and English. Format of questions paper shall be objective type के आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। मॉक टेस्ट से related candidate appearing for written test will be should subject to practical trade test, यानी कि प्रैक्टिकल की बिल्कुल आपको मॉक टेस्ट के आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। एग्जाम के में बात करेंगे सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन, तो आपको सबमिट करने का जो एड्रेस है एप्लीकेशंस कहाँ आप किस एड्रेस पे आपको भेजना है। तो complete applications all respected as per platform attach the English language only and accompanied by request side document state of para A four above should be reach by post of group commanded headquarters 22 movement control group pin number यहाँ पे दे रखा है nine double zero three two eight. यहाँ पे देख सकते हैं इस एड्रेस पे आपको जो है अपना फॉर्म डाउनलोड करके फिलअप करके सारे डॉक्यूमेंट अटैच, अटैच करके सेल्फ अटेस्ट करके आपको इस एड्रेस पे आपको अपना फॉर्म जो है भेजना होगा स्पीड पोस्ट के माध्यम से, ठीक है। किस कैटेगरी में आप आवेदन कर रहे हैं उस कैटेगरी को आपको यहाँ पे फिलअप करना है अपनी फॉर्म में, एप्लीकेशंस फॉर द पोस्ट, ठीक है। Last date receipt for apply इक्कीस दिन के अंदर आपका फॉर्म जो है पहुँच जाना चाहिए डेट से एंड से पहले, ठीक है। तो आपका फॉर्म जो है एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। बाकी इस कॉल लेटर भी आपको जो है डाक के माध्यम से मिलेगा रिटर्न एग्जाम्स के लिए, ठीक है। और place for written practical test जो वगैरह वगैरह हो गए सब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, उसकी माध्यम से इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। देखिए Application form ये है, आपको सबसे पोस्ट नंबर पे आपको फर्स्ट ऑप्शन मिल रहा है post applied for trade location, ठीक है। किस पोस्ट में आप जो है अपना फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उस ट्रेड का आपको यहाँ पे नाम लिखना होगा। जैसे कि आप जो है Mts में कर रहे हैं या कुक में कर रहे हैं या किसी में कर रहे हैं तो उस पोस्ट को आपको यहाँ पे नाम डालना पड़ेगा। फिर आपको आधार नंबर डालना पड़ेगा दो नंबर ऑप्शंस में, ठीक है। नेम इन ब्लैक लेटर्स में आपको अपना डालना पड़ेगा, कैंडिडेट नेम, फादर्स नाम डालना पड़ेगा, mother's name, date of birth, male female जो भी है उसका यहाँ पे डाल सकते हैं। मेल है तो मेल, फीमेल है तो female. Age, closing date of application पहले से आपको देख लेना है किस डेट को आप अपना एप्लीकेशन जो है फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, ठीक है। एज यहाँ पे एज दे रखा तो उस चीज़ को यहाँ पे डाल लेना है, कौन सी तारीख को अपना फॉर्म जो है फिलअप कर रखे हैं। एज क्वालिफिकेशंस यहाँ पे देख सकते हैं, एजुकेशंस आठ नंबर में, कैटेगरी कौन सी है आपकी वो यहाँ पे डाल लेना। एड्रेस आपको प्रेजेंट और कॉरस्पॉन्डेंस जो एड्रेस होता है अगर सेम है तो सेम यहाँ पे डालेंगे, अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस कोई और है, परमानेंट एड्रेस कोई और है तो उसको यहाँ पे डाल सकते हैं। मोबाइल नंबर आपको डालना होगा, ये मेजोरिटी है, किसी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको मोबाइल नंबर अपना वो डालना हो जो रजिस्टर रखना चाहते हैं, वो इन्फॉर्मेशन के लिए अलाउ रखना चाहते हैं, आपको इन्फॉर्मेशन मिल सके, ठीक है।
तो इन चीज़ों को आपको सिग्नेचर्स कर देना है। डॉक्यूमेंट अटैच क्या क्या करने हैं आपको, फोटोग्राफी जैसे कि हाई स्कूल की मार्कशीट, फ़ोटो जो होनी चाहिए सीट ऑफ टेंथ मार्कशीट पे, और कास्ट सर्टिफिकेट सिक्स लेटेस्ट फ़ोटो और दो सेल्फ अटेस्ट आपको नोटी होंगी पच्चीस पच्चीस की। बाकी अगर कोई एक्स सर्विसमैन है, एम्प्लॉयमेंट है तो उसकी आईडी यहाँ पे लगा सकते हैं, कोई भी है। बाकी उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सारी इन्फॉर्मेशंस, सारे डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक शेयर कर सकते हैं। अगर चैनल पर आपने पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और पे प्रेस करके रख सकते हैं। तब तक के लिए।